नमस्कार, india top news में आपका स्वागत है। ब्रेकिंग न्यूज ballia, जनता क्रांति पार्टी ने अपनी एक सूत्री मांगों को लेकर जिला अधिकारी को सौंपा पत्र। ballia जनता क्रांति पार्टी ballia के द्वारा नगरा बाजार में करीब 16 साल पहले लगी सम्राट पृथ्वीराज चौहान की प्रतिमा का संपन्न चबूतरा ध्वस्त होने के बाद मरम्मत के लिए पार्टी के कार्यकर्ताओं द्वारा बार बार शासन प्रशासन को प्रत्यावेदन दिया गया। उसके बावजूद भी प्रशासन द्वारा कोई उचित कार्रवाई न होने के कारण आज पार्टी के कार्यकर्ता पुनः अपना शिकायती पत्र के माध्यम से जिलाधिकारी ballia को अवगत कराने का काम कर रहे हैं, जिसकी अगुवाई जनता क्रांति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अनिल सिंह चौहान ने किया और प्रशासन स्तर से अपनी केवल एक सूत्री मांग को रखा। ब्लॉक नगरा के कस्बा नगरा में लगी सम्राट पृथ्वीराज चौहान की क्षतिग्रस्त प्रतिमा का सुंदरीकरण करवाया जाए और कहा कि यदि हमारी मांग प्रशासन द्वारा पूरी नहीं की गई तो आगामी समय के पार्टी बड़े आंदोलन के लिए बाध्य होगी, जिसकी पूरी जिम्मेदारी शासन और प्रशासन की होगी। सुंदरीकरण करवाया जाए।
जी, मेरा नाम अनिल सिंह चौहान, राष्ट्रीय अध्यक्ष जनता क्रांति पार्टी।
आप कलेक्ट्रेट में किस लिए प्रदर्शन करने आए हैं?
जी, ballia जनपद में नगरा तिराहे पर सम्राट पृथ्वीराज चौहान की प्रतिमा लगाई गई है, जिसमें एक जुमलेबाजे की सरकार के चमचे द्वारा उस प्रतिमा के साथ भेदभाव किया जा रहा है, उस महापुरुष के साथ अपमान किया जा रहा है। और मैं सरकार को मैसेज देना चाहता हूं, सरकार को बंद करना चाहता हूं, ये जुमलेबाजी तुम बंद करो। सम्राट पृथ्वीराज चौहान के प्रतिमा के साथ जो छेड़छाड़ हो रहा है, उनको वोट के राजनीति के कारण अपनी व्यक्तिगत लाभ के लिए ये सरकार जो है साजिश के तहत उस मूर्ति को गिरवाने का षड्यंत्र कर रही है। और इस षड्यंत्र को जनता क्रांति पार्टी के तमाम सहयोगी, तमाम समर्थक कसम खाए हैं। अगर पृथ्वीराज चौहान के प्रतिमा के साथ इससे ज्यादा और कोई अपमान हुआ तो उसके लिए सरकार और प्रशासन तैयार रहे, क्योंकि जनता क्रांति पार्टी अब फैसला कर चुकी है। क्यों अब पृथ्वीराज चौहान के अपमान का बदला लेने के लिए जनता क्रांति पार्टी किसी भी हद तक गुजरने के लिए तैयार है। मुझे शर्म आती है ऐसे सरकार पे, ऐसे झूठी सरकार, ऐसा सरकार तो हमने कभी नहीं देखा। 100% झूठी सरकार है। एक गरीबों का कहते वारे प्रधानमंत्री कहते हैं सबका साथ सबका विकास। अरे मैं को तो कहता हूँ सबका अमीरों का साथ और गरीबों का नाश। ये है मोदी जी का सरकार। ये सरकार जो है गरीबों के साथ अन्याय करने वाली सरकार है, गरीबों के साथ भेदभाव करने वाली सरकार है।
ठीक ठीक ठीक।
लेकिन आज आपका अगला कदम क्या रहेगा?
अगला कदम हमारा यही रहेगा। हमारी मांग है कि हिंदुस्तान के क्षत्रिय हिंदू सम्राट पृथ्वीराज चौहान के मूर्ति का अपमान किया जा रहा है, उसको अपने व्यक्तिगत राजनीति की रोटी सेकने के लिए, अपना व्यक्तिगत राजनीति का व्यवस्था दुरुस्त करने के लिए वर्तमान सरकार के लोगों ने षड्यंत्र के तहत उस मूर्ति को क्षतिग्रस्त कराया और क्षतिग्रस्त करा के आज उस मूर्ति के साथ अपमान हो रहा है। और अपमान ऐसा हो रहा है कि उस मूर्ति के साथ वहाँ पे जूता चप्पल कूड़ा कचरा जो भी मार्केट का है सब वहाँ पे रखा जा रहा है। और जनता क्रांति पार्टी के लोगों ने उनको जनता क्रांति पार्टी के जिला इकाई के द्वारा उसका सुंदरीकरण का काम चालू किया गया। वर्तमान सरकार के लोगों ने प्रशासन का शासन का सहयोग लेके और जनता क्रांति पार्टी के लोगों पर दबाव बना के और उस काम को रुकवा दिया।
जी आज इसलिए इसी क्रम में आज आप लोग ने।
जी, मैं सरकार को से कहना चाहता हूं, सरकार से मेरी यही मांग है कि उस महापुरुष का अपमान हो रहा है। मैं सरकार से यही कहना चाहता हूं, जो नगरा चौराहे पे जो जहां पे पृथ्वीराज चौहान की मूर्ति लगी है उसको घोड़ा चौक से जाना जाता है। मैं सरकार को कहता हूं, शासन प्रशासन को कहता हूं, जो नेता है उनको कहता हूं, उनकी आंख अंधी तो नहीं हो गई है, वो दिखाई नहीं देता उनको कि उस घोड़े पे भी कोई बैठा है। उस घोड़े पे हिंदुस्तान के अंतिम हिंदू चक्रवर्ती सम्राट पृथ्वीराज चौहान इस घोड़े पे बैठे हुए हैं और ऐसा उनको घोड़ा चौक करके उनका अपमान किया जाता है। क्योंकि उनका अपमान नहीं किया जाता है, ये पूरे राष्ट्र का अपमान है। पृथ्वीराज चौहान का अपमान पूरे राष्ट्र का अपमान। मैं सरकार से मेरी यही मांग है, उस घोड़े चौक को एक नया नामकरण पृथ्वीराज चौहान चौक किया जाए और उस पृथ्वीराज चौहान की प्रतिमा को बाकायदा सुंदरीकरण करके और हमारी मांग को पूरी करें।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
सब्सक्राइब करें India top news channel और बेल आइकन दबाना ना भूलें। India top news अपने क्षेत्र की खबरें सबसे पहले पाएं।